हेलो एवरीवन, कैसी हैं आप सब? आप सब देख रहे हैं हमारे YouTube channel Alina reaction vlog. बात की जाए Dipika Kakar और Shoaib Ibrahim की, तो काफ़ी लोगों का कहना है कि Shoaib Ibrahim और Dipika Kakar के बीच हो रहा है झगड़ा। इसमें कितनी है सच्चाई, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर पूरा सच क्या है। पिछले दिनों Dipika Kakar वुमेन अवार्ड के लिए दुबई पहुंची थी, वहां पर उन्होंने Shoaib Ibrahim को बहुत ज्यादा मिस करते नजर आए। Shoaib Ibrahim अपने एक शो में बिजी होने की वजह से दीपिका के साथ नहीं जा पाए। दीपिका को Shoaib Ibrahim ने विश किया। उसी बीच Shoaib Ibrahim को दादा साहेब अवार्ड से नवाजा जाता है, जहां पर नजर आती है Shoaib Ibrahim के साथ Dipika Kakar. जहां पर Dipika Kakar से कुछ ऐसे सवाल किए जाते हैं तो Dipika Kakar उन सवालों के जवाबों को टाल देती है। उसी शो के दौरान कुछ ऐसा होता है कि Dipika Kakar का पैर स्लिप होता है, वहीं पास खड़े एक फैंस दीपिका को गिरने से बचाता है। Dipika Kakar एटीट्यूड दिखाते हुए उस फैंस को कहती है don't touch me. दीपिका का ये एटीट्यूड फैंस को पसंद नहीं आता और काफी फैंस दीपिका को ट्रोल करते हुए नजर आ रहे हैं। फैंस ने Shoaib Ibrahim से भी सवाल किए कि इतना एटीट्यूड क्यों है दीपिका में। अब लड़ाई झगड़े की बातें जो सामने आ रही हैं वो इस बात को लेकर आ रही हैं, Shoaib Ibrahim को जो दादा साहेब अवार्ड से नवाजा गया तो दीपिका ने Shoaib Ibrahim को विश नहीं किया, तो उससे फैंस अंदाजा लगा रहे हैं कि हो सकता है कि Shoaib Ibrahim और Dipika Kakar में झगड़ा चल रहा हो। दूसरी बात सामने ये आ रही है कि Dipika Kakar इंस्टा पर अपना नाम दीपिका कक्कड़ इब्राहिम लिखती थी, लेकिन अब कुछ दिनों से सिर्फ Dipika Kakar नाम लिखा हुआ आ रहा है, इब्राहिम नाम हटा दिया है, जिससे Shoaib Ibrahim नाराज हैं। लेकिन ये बातें कितनी हैं इसमें सच्चाई, ये तो Dipika Kakar और Shoaib Ibrahim ही बता सकते हैं। फैंस ये भी अंदाजा लगा रहे हैं कि Dipika Kakar का कोई व्लॉग नहीं आ रहा है। दूसरा, Shoaib Ibrahim भी कहाँ गायब हैं, वो उनका भी ऐसा कोई व्लॉग नहीं आ रहा है। और जो पोस्ट आए दिन इंस्टा पर डालते रहते थे, लेकिन वो पोस्ट भी अब कहीं से नहीं आ रही है। आपका क्या कहना है इस बारे में तो कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन प्रेस करना भी मत भूलिएगा, ताकि जो भी आने वाली वीडियो वो पहले आप तक पहुंच सके। अब आपसे इजाजत चाहते हैं, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।